ओम शांति। आज 4 मार्च 2023 है। रुहाब क्या है, रूहानी क्या है और रूहे गुलाब क्या है, आइए इस बात को हम आज के Slogan के द्वारा जानते हैं और समझते हैं। रुहाब को धारण करने वाले ही रूहानी गुलाब है। रुहाब का शाब्दिक अर्थ होता है सुख प्रदान करने वाला, सुख देने वाला। और यदि इस अर्थ को और गहराई से सोचे, समझे और उसका आध्यात्मिक अर्थ निकाले तो रुहाब का अर्थ ये हो सकता है शुद्धता, पवित्रता, जो कि आत्मा का निजी गुण है, आत्मा का निजी स्वभाव है। और पवित्रता ही सुख शांति की जननी है। इसलिए जो पवित्र आत्मा होते हैं वे अंदर से सुख स्वरूप होते, शांत स्वरूप होते हैं, सुखों से संपन्न होते हैं। इसलिए अंदर से वे सुखमय होने के कारण से उनके चेहरे पर चाल चलन से वो खुशी की झलक बिल्कुल स्पष्ट समझ में आता है, दिखाई पड़ती है। इसलिए वे जिनसे भी मिलते हैं, जहाँ पर भी जाते हैं, वे सुख प्रदान करते रहते हैं, सुख देते रहते हैं। तो यही है रुहाब। तो रुहाब को धारण करने का अर्थ ही है पवित्रता को धारण करना। जो ऐसे पवित्रता को धारण करने वाली आत्मा है उसी को ही रूहे गुलाब कहा जाता है। जिस तरह गुलाब का पुष्प खुशबू के कारण से, उसकी सुंदर और मीठी महक के कारण से सबको प्रिय लगता है, इसीलिए सब गुलाब को पसंद करते हैं और गुलाब को ही फूलों का राजा भी कहा जाता है। ठीक उसी प्रकार से रूहे गुलाब माना आत्मिक स्वरूप में स्थित रहने वाले खिली हुई आत्मा, रूह माना ही आत्मा। तो रूहे गुलाब अपने रूहानी महक से सबको प्रसन्न करती है, सबको सुख देती है। रूहानी महक अर्थात पवित्रता की महक। तो पवित्रता की महक से सभी को संतुष्ट करना, सभी को स्नेह देना, सभी को प्रसन्न करना, यही रूहे गुलाब की निशानी है, रूह, रूहे गुलाब का कर्तव्य है। वे गुलाब तो कांटों के बीच में खिलता अवश्य है, परंतु समय आने पर वो मुरझा भी जाता है।
लेकिन ये रूहे गुलाब कांटों के बीच में रहते सदा खिला हुआ रहता है और कभी भी मुरझाता नहीं है, क्योंकि उन्होंने रुहाब यानी पवित्रता को ही धारण कर लिया है। इसीलिए ऐसे हम सब भी रुहाब को धारण करके रूहे गुलाब सदा खिला हुआ गुलाब, खुशबूदार गुलाब बन करके रहे। ओम शांति।